नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल motivational satmarg story में आपका स्वागत है। आज हम आपको जीवित्पुत्रिका कथा यानी जितिया व्रत की कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को पूरा जरूर सुने। एक समय की बात है, नर्मदा नदी के पास कंचनवटी नाम का एक नगर था। नदी के पश्चिम दिशा में मरुभूमि थी जिसे बालूहटा कहा जाता था। वहाँ विशाल पाकर का एक पेड़ था। उस पेड़ पर एक चील रहती थी। पेड़ के नीचे एक खोखला था जिसमें एक सियारन रहती थी। चील और सियारन में गहरी दोस्ती थी। एक बार दोनों ने मिलकर कुछ स्त्रियों को जितिया व्रत करते हुए देखा। तब उन्होंने यह व्रत करने का संकल्प लिया। फिर दोनों ने भगवान ज्योतवाहन की पूजा करने के लिए निर्जला व्रत रखा। व्रत के दिन उस नगर में एक बड़े व्यापारी की मृत्यु हो गई और व्यापारी का दाह संस्कार उसी मरुस्थल पर किया गया। दिन बीतने के बाद जब रात हुई तब वहाँ मौसम खराब हो गया। बिजली कड़कने लगी और बादल गरजने लगे। वहाँ पर बड़ा तूफान आ गया। अब सियारन को भूख लगी। मुर्दा देखकर वो खुद को रोक न पाई और उसने व्यापारी के शरीर को खा लिया और उसका व्रत टूट गया। पर चील संयम रखा और नियम और श्रद्धा से व्रत का पालन किया। फिर अगले जन्म में दोनों सहेलियों ने ब्राह्मण के परिवार में दो पुत्रियों के रूप में जन्म लिया। चील बड़ी बहन बनी और उसका नाम शीलावती रखा गया। शीलावती की शादी बुद्धिसेन के साथ हुई और सियारन छोटी बहन के रूप में हुई, उसका नाम कर्णावती रखा गया। उसकी शादी नगर के राजा मलयकेतु से हुई। अब कर्णावती कंचनवटी की रानी बन गई। भगवान ज्योतवाहन के आशीर्वाद से शीलावती के सात पुत्र हुए, पर कर्णावती के सभी बच्चे जन्म लेते ही मर जाते थे। कुछ समय के बाद शीलावती के सातों पुत्र बड़े हो गए। वे सभी राजा के दरबार में काम करने लगे। कर्णावती के मन में यह देखकर ईर्ष्या की भावना आ गई और उसने राजा से कहकर शीलावती के सभी पुत्रों के सर कटवा दिए और सात नई बर्तन मंगवाकर उसमें रख दिया और लाल कपड़े से ढककर शीलावती के पास भिजवा दिया। यह देखकर भगवान ज्योतवाहन ने मिट्टी से सातों भाइयों के सिर बनाए और मिट्टी के सिर को उनके धड़ से जोड़कर अमृत छिड़क दिया, जिससे सभी में जान आ गई और शीलावती के सातों पुत्र जिंदा हो गए और घर लौट आए।
जो कटे हुए सर रानी ने भेजे थे वे फल बन गए। दूसरी ओर रानी कर्णावती शीलावती के घर से उसके पुत्रों के मरने के समाचार सुनने के लिए व्याकुल थी। जब बहुत देर तक कोई समाचार नहीं आया तो कर्णावती स्वयं ही बड़ी बहन के घर चली गई। वहाँ सबको जिंदा और खुश देखकर वो बेहोश हो गई। जब उसे होश आया तो अपनी बहन को उसने सारी बात बता दी। उसे अपनी गलती का पछतावा हो रहा था। भगवान ज्योतवाहन की कृपा से शीलावती को पूर्व जन्म की बातें याद आ गई। वो कर्णावती को लेकर उसी पाकड़ के पेड़ के पास गई और उसे सारी बात बताई। यह सुनकर कर्णावती उसी समय मृत्यु को प्राप्त हुई। जब राजा को यह खबर मिला तब उसने उसी जगह पर पाकड़ के पेड़ के नीचे कर्णावती का दाह संस्कार कर दिया। हे भगवान ज्योतवाहन, जैसे आपने शीलावती के सातों पुत्रों की रक्षा की, वैसे ही इसे कहते, इस कहानी को कहते, सुनते और हुंकार भरते सब पर कृपा बनाए रखना। पूरी कथा सुनने के लिए धन्यवाद। भगवान ज्योतवाहन आपके संतानों की सदैव रक्षा करें, हमारी यही कामना है। इस तरह की और भी धार्मिक और पौराणिक कथाएं सुनने के लिए हमारे चैनल को।